नमस्कार, मैं हूं नव्या। हम बात करने जा रहे हैं बॉलीवुड के उस एक्टर की जो आज भी सबके दिलों में जिंदा है। Sushant Singh Rajput का जाना फैंस का दिलों को खाली छोड़ गया। 14 जून 2020 को बॉलीवुड इंडस्ट्री ने अपना एक चमकता सितारा खो दिया। आज भी सोशल मीडिया पर फैंस एक्टर को न्याय दिलाने की लड़ाई में लगे हैं। टीवी शो पवित्र रिश्ता से घर घर में मशहूर होने वाले सुशांत टीवी से निकलकर बॉलीवुड के टॉप एक्टर्स की लिस्ट में शुमार होने वाले अकेले एक्टर थे। Sushant Singh Rajput एक मंझे हुए कलाकार होने के साथ साथ बहुत ही दिलवाले भी थे। आज उनकी पुण्यतिथि पर हम उनसे जुड़ा एक ऐसा ही किस्सा आपको बताने जा रहे हैं। Sushant Singh Rajput ने अपनी करियर की शुरुआत साल 2013 में रिलीज हुई फिल्म काय पो छे से की थी। इसके बाद उन्होंने Shuddh Desi romance, detective Byomkesh Bakshi, M S Dhoni the untold story, Kedarnath जैसी कई हिट फिल्में की। 2013 में अपना करियर शुरू करने वाले Sushant Singh Rajput ने अपने 9 साल के करियर में 12 फिल्मों में काम किया था, जिसमें से most of the film box office पर सक्सेसफुल साबित हुई। एम एस धोनी Sushant Singh Rajput के करियर की सबसे बड़ी फिल्म बनी थी, जिसमें उन्होंने भारतीय टीम के पूर्व कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी का किरदार निभाया था। Sushant Singh Rajput बेहतरीन अभिनेता होने के साथ साथ बड़े दिल वाले भी थे। उन्होंने साल 2014 में रिलीज हुई आमिर खान और अनुष्का शर्मा स्टारर फिल्म पीके में मेन रोल किया था। फिल्म में वो अनुष्का शर्मा के बॉयफ्रेंड बने थे। रिपोर्ट्स की माने तो अपनी पहली ही फिल्म से फैंस के दिलों में जगह बनाने वाले सुशांत उस समय पर करोड़ों की फीस लेते थे, लेकिन राजकुमार हिरानी की फिल्म में काम करने के लिए उन्होंने अपनी पूरी फीस छोड़ दी। 15 मिनट के रोल के लिए मेहनता के तौर पर राजकुमार हिरानी ने उन्हें 21 रुपए दिए थे, जिसे एक्टर ने खुशी खुशी स्वीकार कर लिया था। Sushant Singh Rajput के निधन के एक महीने बाद 24 जुलाई 2020 में उनकी फिल्म दिल बेचारा ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई थी। इस फिल्म का direction casting director Mukesh Chhabra ने किया था। फिल्म में उनके ऑपोजिट संजना सांघी ने मेन रोल में थी। सुशांत के निधन के बाद जब उनकी फिल्म दिल बेचारा रिलीज हुई तो ओटीटी पर इस फिल्म ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। सुशांत आज भले ही इस दुनिया को अलविदा कह चुके हैं, लेकिन फैंस के दिलों में उनकी याद हमेशा जिंदा है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।